Hello everyone and once again welcome to NS Online Education. My name is Naveen Kumar and जैसे कि बच्चों आप लोगों को पता है कि आपका आंसर की अवेलेबल हो चुका है GATE की साइट पर, तो वहाँ पे जाके आप इसको चेक कर सकते हैं। वैसे मुझे पता है अब तक तो आप लोगों ने अपना स्कोर भी फाइंड आउट कर लिया होगा, बट ये जो video मैंने बनाई है इसलिए बनाई है कि आपको बताया जा सके कि ये फाइनल आंसर की नहीं है। आप अभी भी जो है आंसर्स को चैलेंज कर सकते हैं जो आपके इस आंसर की में प्रोवाइड किए गए हैं। ठीक है, तो इस video में हम डिस्कस करेंगे कि वो कौन कौन से क्वेश्चन है जिनको आप चैलेंज कर सकते हैं और किस तरीके से आपको चैलेंज करना है। ठीक है, तो सबसे पहले मैं आपको दिखाना चाहूँगा साइट पर कि वो डेट क्या है। तो देखिए आपका GATE का साइट, ये आपका मेन पेज है वैसे GATE का। ठीक है, और यहाँ पर ये नोटिफिकेशन है GATE 2021 question paper and answer key, इस पर क्लिक करेंगे आप लोग तो ये आपको यहाँ पर जो है आपका पेपर और आंसर की यहाँ पे अवेलेबल है। बट हमें बात करनी है कि आप कैसे चैलेंज कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर ये जो डेट है वो है सेकेंड टू फोर्थ मार्च 2021। ठीक है, और इस टाइम पीरियड में आपको ऑप्शन अवेलेबल हो जाएगा जहाँ पर भी आप लॉगिन करते हैं, GATE GATE की साइट पे आपको आप लॉगिन करते हैं ना, वहीं पे आपका रेस्पॉन्स शीट भी है, वहीं पे आपका एडमिट कार्ड आया था, वहीं पे आपको ये ऑप्शन भी अवेलेबल हो जाएगा। तो candidate can challenge answer key with detailed description and proof. तो आप अपना पूरा डिटेल्ड डिस्क्रिप्शन और प्रूफ दे करके अपना जो आंसर है उसको चैलेंज कर सकते हैं। और इसके लिए बच्चों जो आपको फ़ी पे करनी पड़ेगी वो है रुपीज़ फाइव हंड्रेड, ठीक है, पर क्वेश्चन। तो ये इसलिए रखी गई है इतनी ज़्यादा ताकि बच्चे जो है रैंडमली किसी भी क्वेश्चन को टारगेट ना करें। ठीक है, पर्टिकुलरली बस उन्हीं क्वेश्चन को चैलेंज करें जो उन्हें लगता है जिनके लिए वो हंड्रेड परसेंट श्योर हैं। ठीक है, बट मुझे लगता है कि ये फ़ीस थोड़ा कम करना चाहिए, इतना ज़्यादा नहीं रखना चाहिए। ओके, तो ये फी, फीस रिफंडेबल है। जैसे अगर आपको आपका आंसर की जो है मतलब अगर आपका जो चैलेंज है वो एक्सेप्ट हो जाता है तो उस केस में उस सिनेरियो में आपके ये फाइव हंड्रेड रुपीज़ जो है आपको रिटर्न कर दिए जाएंगे। ठीक है, और उसके बाद जो है आपका फाइनल आंसर की जो है बच्चों वो एटीन मार्च ट्वेंटी ट्वेंटी वन तक आपको आ जाएगा। ये अराउंड बोला है, ठीक है, यानी कि फिक्स नहीं है, बट अराउंड this date आ जाएगा। जैसे कि सेकंड मार्च इन्होंने बोला था आंसर की के लिए, बट आपका येस्टरडे जो है वो आपका की आ गई थी। ठीक है, तो if any challenge is accepted by the committee a full refund will be made to the candidate for respective accepted challenge. ठीक है, अदरवाइज जो है वो रिफंड नहीं होगा। ठीक है, तो ये मैंने आपको बता दिया किस तरीके से आप का चैलेंज करेंगे। चलिए वापस आ जाते हैं और डिस्कस करते हैं पेपर और देखते हैं वो क्वेश्चंस जिनको चैलेंज किया जा सकता है। ठीक है, और फिर बताएंगे कि what to do next. तो देखिए वो क्वेश्चन, ये रेशो वाला क्वेश्चन है, इसका आंसर जो हमने फाइंड आउट किया था वो 50 था और आंसर की में भी 50 है। Then ये वाला क्वेश्चन, ये भी जो मैंने आपको बताया था कि इसका आंसर यही मतलब ये होना चाहिए ये वाला शेप, और ये इसका आंसर है। फिर ये जो ग्रामर वाला क्वेश्चन था, यहाँ पर मैंने जो आपको आंसर बताया था वो यही था, ग्रामेटिकली करेक्ट एंड एम्बिगुअस।
देन जनरल एप्टीट्यूड की वीडियो में बच्चों ये सारे आंसर मैंने डिस्कस किए हैं। जनरल एप्टीट्यूड के लिए अलग से वीडियो बनाया था, उसके केस में ये वाला मैंने आपको आंसर बताया था और यही बताया गया है। डॉक्टर एंड बुक बताया था, आंसर की में भी ये आया है नाइन बाई पाई जो कि रेशो है कि दो शीट है, एक वो आपका एक सिलेंडर ड्रॉ किया गया एक से क्यूब और उनका जो रेशो है वो नाइन बाई पाई आया था। देन ये प्रॉफिट वाला जो क्वेश्चन था इसमें जो आपको डिस्काउंट परसेंट निकालना था, इसका जो आंसर हमारा आया था वो टेन था और आंसर की में भी ये बताया गया है। देन ये जो हमने फाइंड आउट किया था वो था zero point six nine seven six और आंसर भी बच्चों यही आया है। एंड ये बच्चों आपका क्वेश्चन नंबर नाइन ये सिलोजिज्म के ऊपर बेस्ड है और यहाँ पर आपका स्टेटमेंट और कंक्लूजन गिवन है और आपको बताना है कि कौन सा ऑप्शन करेक्ट है। और बॉम्बे ने जो आंसर की प्रोवाइड की है वो है आपका D, that is neither conclusion one nor two is correct, ठीक है। बट बच्चों मुझे इसमें डाउट है, मुझे आ, लगता है कि ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर हो सकता है, ठीक है। अगर आपको इसका प्रॉपर रीज़न पता है तो आप जो है इसको चैलेंज कर सकते हैं, ठीक है। बाकी आप देखिए ये नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसमें तो हमने यही बताया था कि इसका ये आना चाहिए addressing the problem superficially. Then अगर आप इसको देखें मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन यहाँ पे आपको दिया है, आप ये मैं आपको बताना भूल गया कि नेगेटिव यहाँ पे आपको देख सकते हैं minus one point one by three है और अगर आपका राइट आंसर है तो आपको वन मार्क्स मिलेंगे। तो यहाँ से आप अपना स्कोर फाइंड आउट कर सकते हैं। अगर आपने इसका आंसर नेगेटिव लगाया तो आपके माइनस वन बाई थ्री आप कर लीजिएगा टोटल में से, ठीक है। तो यहाँ पे बच्चा आएगा positive sense single stranded RNA. फिर ये आप देख सकते हैं ये क्वेश्चन है, इसमें आरएनए पॉलीमरेज वन आंसर आ जाएगा। ये मैंने आपको फाइंड आउट करके बताया था कि इसका फिफ्टीन आएंगे। ये आपको बताया था बूट स्ट्रैप, ये मैंने कैलकुलेट करके आपको दिखाया था टू अंडर रूट टू और two under root two. Then ये भी हमने आपको बताया था इसका आंसर कि ये ये वाला होगा। और इसमें हाइब्रिडोमा में आपका ये पॉलीक्लोनल एंटी एंटीबॉडी वाला जो स्टेटमेंट है वो रॉन्ग है, ठीक है। और क्योंकि ये होना होता है मोनोक्लोनल एंटीबॉडी, तो ये स्टेटमेंट भी हमने आपको बताया था। इसका आंसर मैंने आपको कैलकुलेट करके बताया है one by x, engineering mathematics की वीडियो जो बनाई थी मैंने। इसके बाद ये डीएनए माइक्रो एरे जो का जो क्वेश्चन है ये आपका ये यहाँ पर ये इसका है, मतलब ये आपका टेक्निक नहीं है जिसको यूज़ नहीं किया जाता है। उसके बाद ये जो क्वेश्चन है ये आपको मिल जाएगा Bioprocess वाली वीडियो के अंदर, और इसमें जो हमने आंसर फाइंड आउट किया था वो था ऑक्सीजन, और आंसर की में भी ऑक्सीजन है। ये थ्योरी वाले क्वेश्चन की वीडियो में था एडेप्टिव इम्यूनिटी इन प्रोकैरियोट्स, ठीक है। और यहाँ पर जो आप यूज़ करते हैं वो है ऑटोफेजी। देन बच्चों ये वाला क्वेश्चन भी हमने डिस्कस किया था आप लोगों के साथ। मेरे अकॉर्डिंग जो इसका राइट पॉसिबल आंसर था वो एफ वन मैंने आपको बताया था, क्योंकि मैनिपुलेटिंग वेरिएबल होते हैं जिनको कंट्रोलर कंट्रोल करता है और वो यहाँ पे एफ वन है, और इन्होंने भी जो आंसर बताया है वो आपका एफ वन ही बताया है, ठीक है। तो ये भी हमारा सही रहा आंसर जो मैंने आप लोगों के साथ डिस्कस किया था। इसके बाद आप protein without its prosthetic group, ये तो आप लोगों को पता ही होगा आपका प्रोटीन, और फिर ये पॉलीन्यूक्लियोटाइड काइनेज, ठीक है, जो कि यूज़ किया जाता है फॉस्फेट ग्रुप ऐड करने के लिए फाइव प्राइम टर्मिनस पे। देन ये जो आपका इसमें आ, ये सब गलत थे स्टेटमेंट आपके।
जो आपका इसमें करेक्ट था वो था ये ट्रिप्टिकेज सोया अगार कॉम्प्लेक्स मीडिया, ठीक है। तो यही सिर्फ एक करेक्ट स्टेटमेंट थी यहाँ पर, और आंसर की में भी यही आया है। आरएनए इंटरफेरेंस ये आपको बताया गया था आरएनए इंड्यूस साइलेंसिंग कॉम्प्लेक्स के लिए, ठीक है। ये सभी आंसर हम आप लोगों के साथ डिस्कस कर चुके हैं। इसके बाद इसका right answer ectoderm, endoderm and mesoderm है, और यहाँ पे गोल्गी अपरेटस एंड लाइसोसोम जिनके ऊपर आपका सिंगल फॉस्फोलिपिड मेम्ब्रेन है, ये सब हमने डिस्कस किए। और यहाँ पे आप देख सकते हैं हमने जो आंसर बताया था और आईआईटी बॉम्बे ने जो आंसर बताया, ठीक है। इसके बाद ये न्यूमेरिकल, ये वाला क्वेश्चन आपको इंजीनियरिंग मैथमेटिक्स में मिलेगा, और हमने जो इसका आंसर फाइंड आउट किया था बच्चों वो था 1.5, और जो आंसर की में भी जो आंसर आया है वो भी आपका क्या है 1.5 है, ठीक है। रेंज देख सकते हैं 1.5 से 1.5 है, that means इसका एक ही आंसर है वो है 1.5, ठीक है। इसके बाद और गिव मी अ सेकेंड, या और इसके बाद जो आपको क्वेश्चन दिया गया ये ये ब्लू ग्रीन रेड वाला जो क्वेश्चन है इसका आंसर मैंने आपको बताया था 0.17, और इसका भी आंसर क्या है बच्चों, रेंज देख सकते हैं 0.16 से 0.18। अगर आपका इस रेंज के अंदर आंसर है और डेसिमल के बाद अप टू 2 डिजिट तक ही आंसर है, ठीक है। जैसे कि आपका आंसर आया let us assume आपका तीन ही आंसर हो सकते हैं, एक तो ये हो सकता है 0.16, 0.17 और 0.18। अगर आपने इन तीनों में से कोई भी आंसर लिखा है तो आपका आंसर इसका करेक्ट होगा। इसके बाद यहाँ पे 0.12 है इसका आंसर हमने जो फाइंड आउट किया था, और आंसर क्या आया है 0.10, 0.11, 0.12, यही करेक्ट इसके आंसर माने जाएंगे। इसके अलावा अगर आपने कोई भी इन तीनों इन चारों में से अगर आपने कोई भी और आंसर लिखा है तो वो गलत है, ठीक है। इसके बाद ये जो हमने आंसर फाइंड आउट किया था 0.25, वीडियो के अंदर जो हमने फाइंड आउट किया एक्चुअली वो गलत था, लेकिन बाद में मैंने वीडियो डिस्क्रिप्शन में उसको करेक्ट करके आपको बताया था कि इसका आंसर जो है वो 0.25 होगा, ठीक है। और इसकी रेंज जो है वो 0.25 है, that means इसका एक ही आंसर है 0.25। इसके अलावा अगर आपने कुछ भी लिखा है तो वो नहीं माना जाएगा। इसके बाद इसका आंसर हमने 7 ही फाइंड आउट किया था और आंसर की में भी 7 है, जीरो वन पॉइंट सिक्स सेवन। इन्होंने यहाँ पे काफ़ी अच्छी खासी रेंज आपको दे दी है 1.60 से 1.80 तक, ठीक है। तो यहाँ तो बहुत सारे पॉसिबल आपके आंसर हो सकते हैं, तो अगर आपका इस रेंज में आपका आंसर लाई कर रहा है तो वो भी आपका करेक्ट आंसर है, ठीक है, up to 2 decimal place. Then ये वाला जो है इसको हमने डिस्कस किया था और मैंने आपको बताया था कि इसका राइट पॉसिबल आंसर ये होगा, क्योंकि यहाँ पर आपको देख सकते हैं सिंपली कि आपका जो प्रोडक्ट कंसंट्रेशन है वो तब इंक्रीज होना स्टार्ट हो रहा है जब आपका ये स्टेशनरी फेज स्टार्ट हो गया। स्टेशनरी फेज में ग्रोथ तो होता नहीं है, और स्टेशनरी फेज में ग्रोथ नहीं होता तो ये ग्रोथ एसोसिएटेड प्रोडक्ट नहीं हो सकता है। क्वेश्चन नंबर 27 और इसका बच्चों जो ऑप्शन बताया गया है वो ऑप्शन बी है, that is amylase का आपका जो यूज़ है वो लॉन्ड्री डिटर्जेंट के लिए, इन्वर्टेज का for liquefaction of sucrose, pectinase for fruit juice clarification, xylanase pulp paper processing. बच्चों देखो आपको ये देखना पड़ेगा कि वैसे तो इन एंजाइम का मल्टीपल यूसेज है, but the thing is that कि आप इंडस्ट्रियल लेवल पे इनका जो इम्पोर्टेंस है वो इनका जो यूज़ है वो किस चीज़ के लिए हो रहा है, ठीक है। तो जो इनका मेजर यूज़ है इंडस्ट्री लेवल पे वो आपका यही है कि अमाइलेज को लॉन्ड्री डिटर्जेंट, इन्वर्टेज ये और पेक्टिनेज फ्रूट जूस क्लैरिफिकेशन और xylanase pulp paper processing. But multiple usage वाले एंजाइम है, बाकी जगहों पर भी इनका यूज़ होता है। कुछ बच्चों को ये ऑप्शन भी लग रहा है, ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। तो वैसे तो इसका ऑप्शन बी ही रहेगा, बट आप चाहे तो इसको चैलेंज कर सकते हैं। बट uh, याद रखिए जो भी आप प्रूफ में कुछ भी आप जो सबमिट कर रहे हैं वो ऑथेंटिक सोर्स होना चाहिए। ऐसा नहीं आपने बस रैंडमली गूगल पे सर्च किया और गूगल पे जो सर्च आया वो आपने वहाँ पे कॉपी पेस्ट कर दिया। जी नहीं, आपको ऑथेंटिक सोर्स ही यूज़ करने हैं, यानी कि आपको रिसर्च पेपर और आर्टिकल दे को अगर आप एज अ रेफरेंस ले रहे हैं तो वो अच्छे सोर्स से होना चाहिए। एनसीबीआई वगैरह की साइट से आपको ये मिल जाएंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन ये, ये तो बहुत ईजी क्वेश्चन है, इसका डी है आंसर, इसमें कोई डिस्कस करने वाली चीज़ नहीं है। फिर ये तो डिजीज़ है, इसमें भी कोई डिस्कस करने वाली चीज़ नहीं है, इसका ऑप्शन सी है, हमने भी सी बताया था। और ये जो क्वेश्चन है, और हाँ ऑप्शंस बच्चों ऊपर नीचे होते हैं, ठीक है। तो आपके रेस्पॉन्स शीट में जो ऑप्शंस होंगे वो ऊपर नीचे हो सकते हैं, और यहाँ पर जो आपका जो इन्होंने क्वेश्चन पेपर और आंसर की प्रोवाइड किया है उसमें ऑप्शंस जो हैं वो आ, उनकी पोजीशन डिफरेंट है। तो इसीलिए आप ये मत सोचिएगा कि आपका आंसर गलत हो गया है, एक बार देख लीजिएगा कि जो ऑप्शन वहाँ पर आपकी रेस्पॉन्स शीट में है वो किस पोजीशन पे है इस क्वेश्चन पेपर में, ठीक है। अदरवाइज आपको लगेगा कि आपके सारे ही नेगेटिव हो गए हैं, ठीक है। तो ऐसा नहीं है, आप अच्छे से मैच कर लीजिएगा। तो यहाँ पर जो बच्चों इसका राइट पॉसिबल आंसर है वो ऑप्शन नंबर डी है, ठीक है। और ये सब हम डिस्कस कर चुके हैं। ये आपको बता ही दिया था कि ऑक्सीजन होगा, इसका इथाइलिन होगा, यही बस दो करेक्ट ऑप्शन है जो मैच कर रहे हैं, और इसका है क्यू एंड आर ओनली, और इसका ऑप्शन नंबर सी हमने राइट आंसर बताया है। टी ब्लास्ट एक्स, क्योंकि सिक्स ओपन रीडिंग फ्रेम की बात की गई है तो पहले इसको कन्वर्ट करना पड़ेगा, सिक्स ओपन रीडिंग फ्रेम्स, ठीक है, पॉसिबल, और उसके बाद इसको मैच किया जाएगा। Then ये जो है आपका क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री आपको बताया था कि इसका आएगा माइटोकॉन्ड्रियल इनहेरिटेंस, क्योंकि आप देख सकते हैं जब भी आपका जो फीमेल है वो आपका म्यूटेटेड है, उसी केस में सिर्फ आपका जो प्रोजेनी है वो भी आपकी म्यूटेटेड जीन है उनके अंदर, ठीक है, तो म्यूटेशन है उनके अंदर, तो that means mitochondrial inheritance, इसको मैटरनल इनहेरिटेंस भी बोलते हैं, ठीक है। तो इसका ऑप्शन नंबर सी है। Then इस केस में आप देख सकते हैं टर्जरी स्ट्रक्चर पूछा गया था, ठीक है, इससे कंफ्यूज मत कीजिए, मैंने देखा है बड़े बड़े टीचर भी इस वर्ड से कंफ्यूज हो जाते हैं कि आखिर इसका राइट आंसर क्या है, ठीक है। वो इसलिए क्योंकि इसका स्टेटमेंट ही ऐसा है कि जो आपको कंफ्यूज कर देता है, ठीक है, तो बड़े बड़े टीचर भी कंफ्यूज हो जाते हैं, तो आपको थोड़ा ध्यान से आपको देखना चाहिए। स्टेटमेंट यहाँ पे पूछा है tertiary structure of a protein can be determined by, तो टर्जरी स्ट्रक्चर ऑफ प्रोटीन कैसे डिटरमाइन करेंगे ये पूछा है, और उसके लिए मैंने आपको बताया था इसका राइट आंसर होगा nuclear magnetic resonance spectroscopy, that is NMR, ठीक है। ये सिर्फ कंफ्यूज करने के लिए आपका क्या है, फ्रेजल नाउन यहाँ पे यूज किया गया है, और ये आपका बता रहा है consisting of alpha helix and beta strand, ठीक है। तो ये इसकी प्रॉपर्टी को बता रहा है, किसकी, टर्जरी स्ट्रक्चर ऑफ प्रोटीन की प्रॉपर्टी, इस प्रोटीन के प्रॉपर्टी को बता रहा है कि इस प्रोटीन में क्या है, बट फाइंड आउट क्या करना है, टर्जरी स्ट्रक्चर को डिटरमाइन करना है।
देन ये है क्वेश्चन नंबर 35 एग्रोबैक्टीरियम, और इसका जो हमने राइट पॉसिबल आंसर बताया था वो था EBD, और आंसर भी यही आया है। इसमें जो है बस ये वाला ऑप्शन गलत है, ये gram positive bacteria actually gram negative होता है, बाकी ये वाले ऑप्शंस करेक्ट है और ये इसके आंसर है। देन ये वाला जो एक क्वेश्चन है इसका आंसर मैंने मतलब वीडियो देखी और मुझे पता चला कि ये वाला क्वेश्चन हमने डिस्कस नहीं किया, ठीक है, तो वो गलती से छूट गया था। और ये जो आंसर की में जो आंसर आया इसका वो है आपका ए बी एंड सी, ठीक है, टेट्रासाइक्लिन यहाँ पे नहीं होता है grow growth factor analogue. Then यहाँ पर ट्रिप्टोफैन की बात की गई तो indole acetic acid, melatonin and serotonin ये आपका यहाँ पे नहीं आएगा, ठीक है, तो B C and G. Then ये जो है क्वेश्चन नंबर 38, यहाँ पे एनएमआर में क्या यूज़ किया जाता है, एच वन सी थर्टीन, ये सिक्सटीन कर दिया, इसको सेवनटीन कर दो, थर्टी थ्री कर दो, मतलब ये इसलिए यूज़ नहीं कर सकते, ये आपके नॉर्मल एटम्स हैं तो इसको यूज़ नहीं करते हैं, ठीक है। आप देख सकते हैं नॉर्मली कार्बन क्या होता है, ट्वेल्व होता है, यहाँ पर आपका सी थर्टीन है। इस दैट क्लियर? चलिए, और ये हो गया आपको न्यूक्लियाई और ए एंड बी है इसका। आप देख लीजिएगा ऑप्शन जो है वो उनकी पोजीशन चेंज है, ठीक है, तो ध्यान से देख लीजिएगा आंसर। फिर ये न्यूमेरिकल्स आ गई, इसका ये आपका मेंडल डायब्रिड है, तो ये आपको Bioprocess वाली वीडियो में मिलेगा, वहाँ पे हमने इसका आंसर 315 कैलकुलेट करके आपको दिखाया है। फिर ये एलिकेट ऑफ बैक्टीरियोफाज, ये वाला जो है मल्टीप्लिसिटी ऑफ इन्फेक्शन, इसका भी आपको आंसर Bioprocess वाले भी वीडियो में मिल जाएगा सॉल्यूशन, और ये भी करेक्ट है। इसका आंसर जीरो और इसका आंसर यहाँ पे भी जीरो है। But the thing is that कि बच्चों इसका जो सेकंड आंसर है, जो बच्चों ने मुझे कमेंट्स करके भी बताया, वो फोर भी हो सकता है। तो इसके दो पॉसिबल राइट आंसर हैं, एक तो ज़ीरो और एक है आपका फोर, ठीक है। फोर भी अगर आप यूज़ करते हैं की की जगह पर तो भी आपका जो एरिया आ रहा है, एरिया जो है वो टू स्क्वायर यूनिट्स ही आ रहा है, ठीक है। तो आप इसको चैलेंज कर सकते हैं, प्रॉपर फॉर्मूला का यूज़ करके आंसर निकाल करके उनको दिखा दीजिएगा और आप जो है इसको चैलेंज कर लीजिएगा और आपका जो मुझे लगता है कि ये आपका वो एक्सेप्ट कर लेंगे, ठीक है। देन ये जो आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है और कीमोस्टेट डाइल्यूशन रेट के ऊपर था, इसका स्टडी स्टेट प्रोडक्ट कंसंट्रेशन टू हमने फाइंड आउट करके बताया था, टू ही आपका आंसर की में भी आया है। कोरिलेशन निकालना था, कोरिलेशन का 0.5 आया है और आंसर की में भी 0.5, और डिटर्मिनेंट भी हमने आपको 8 फाइंड आउट करके बताया था, तो इसका आंसर 8 और यही आया है। देन ये जो आपका आरपीएम स्केल अप वाला क्वेश्चन है 65, ये सब आपको Bioprocess वाले वीडियो में मिलेंगे। तो यहाँ पर इसका रेंज है 64 से 65, यानी कि अगर आपका ये अगर आप 64 लिखा है तो भी करेक्ट है, 65 लिख करके आए तो भी करेक्ट है। इसी तरीके से ये जो क्वेश्चन है स्पेसिफिक ग्रोथ रेट, अगर आप 30 लिखा है तो भी करेक्ट है, 40 लिखा है तो भी करेक्ट है, ठीक है। और ये जो क्वेश्चन है 1.2 टू 2 डेसिमल प्लेस तक है, तो यहाँ पर 1.20 से 1.30 के बीच में, तो यहाँ पर आपके 1.21 आया हो, अगर आपका आंसर 1.22 आया हो तो अप्रोक्सीमेट इस तरीके से 1.30 इस रेंज में अगर आपका आंसर आया तो आपका आंसर करेक्ट है। बट याद रखिए अगर आपने एक डेसिमल प्लेस बढ़ा दिया गलती से भी तो भी वो आंसर एक्सेप्ट नहीं करेंगे, क्योंकि उन्होंने बोला है राउंड ऑफ करने के लिए टू डेसिमल प्लेस तक, तो, तो, तो आप थ्री डेसिमल प्लेस तक क्यों लिख रहे हो, ठीक है, तो वो उसको कंसिडर नहीं करेंगे बच्चों, ठीक है। इसी तरीके से यहाँ थर्टीन है, अगर आप थर्टीन पॉइंट वन या जीरो लिख करके आए हो तो भी आपका जो है कंसिडर नहीं किया जाएगा। थर्टीन पॉइंट टू लिख करके आ गए तो इसका मतलब ये नहीं वो एक्सेप्ट कर लेंगे, वो सिर्फ दो ही वैल्यू एक्सेप्ट करेंगे, या तो थर्टीन या फिर फोर्टीन, ठीक है। तो इस चीज़ को याद रखिए। जैसे उन्होंने यहाँ पे लिख दिया है कि वन पॉइंट टू जीरो से वन पॉइंट थ्री जीरो, बट यहाँ पे नहीं लिखा, यहाँ पे सिर्फ लिखा है थर्टीन एंड फोर्टीन। फिर जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं, यहाँ पर आपके जो है अगर आपका आंसर ज़ीरो पॉइंट फोर वन है, ज़ीरो पॉइंट फोर टू है, सॉरी ये बहुत लाइट कलर में यूज़ कर रहा हूँ, आप लोग को पता नहीं दिख भी रहा होगा या नहीं, और ये ज़ीरो पॉइंट फोर थ्री, ठीक है। अगर आपका इन तीन आंसर में से कोई भी आपका आंसर आप वहाँ पे लिखा है तो करेक्ट माना जाएगा। इसी तरीके से यहाँ पे सिर्फ टू ही आपको लिखना पड़ेगा। देन ये वाला क्वेश्चन भी बच्चों हमने आपके साथ डिस्कस किया था, क्वेश्चन नंबर फिफ्टी, जहाँ पे आपको degree of freedom find out करना था, ठीक है। और मैंने आपको बताया था कि मेरे अकॉर्डिंग जो इसका राइट आंसर होना चाहिए, मैंने आपको बताया था कि सिक्स है, और देख सकते हैं आंसर की में भी इसका जो आंसर है वो सिक्स ही बताया गया है। देन ये बच्चों ये क्वेश्चन आपका bacterial cultivation of E coli, और ये था आपका ऑक्सीजन ट्रांसफर रेट वाला है ये क्वेश्चन, हाँ ये वही है क्वेश्चन ऑक्सीजन ट्रांसफर रेट वाला ये रहा, ठीक है। और इसका जो हमने आंसर फाइंड आउट किया था वो था थ्री पॉइंट सेवन नाइन, और जो आपका आंसर प्रोवाइड किया गया वो है थ्री पॉइंट सेवन जीरो से थ्री पॉइंट एट जीरो। तो अगर आपका इस रेंज में आंसर आ रहा है तो आपका आंसर करेक्ट है, तो हमारा ये वाला आंसर भी करेक्ट है। देन ये क्वेश्चन नंबर फिफ्टी टू है और इसका जो हमारा आंसर आया वो ट्वेंटी थ्री पॉइंट सेवन है। Milk flowing through stainless steel, यही ट्रांसफर वाला क्वेश्चन है, और जो इनका आंसर जो रेंज इन्होंने प्रोवाइड किया है वो है ट्वेंटी थ्री पॉइंट जीरो से ट्वेंटी फोर पॉइंट जीरो। तो अगर आप इसके बीच में कोई भी आंसर आपने लिखा है तो करेक्ट है। देन ये डीएनए सॉल्यूशन और कंसंट्रेशन फाइंड आउट करना था, हमने जो फाइंड आउट किया था वो था वन पॉइंट थ्री एट, और जो इन्होंने आंसर दिया है वो है वन पॉइंट थ्री सेवन और वन पॉइंट थ्री एट, यानी कि दो ही है इसके आंसर, या तो वन पॉइंट थ्री एट सेवन लिख के आए हों आप, या फिर आप वन पॉइंट थ्री एट लिख के आए होंगे, तभी आपका करेक्ट माना जाएगा। देन ये बच्चों आपका क्वेश्चन नंबर फिफ्टी फोर, हमारा जो आंसर आया था वो था टू, और क्योंकि सिक्स बेस पेयर का आपका साइट है, अगर आपको ये बात पता थी तो आपने इसको सॉल्व कर लिया होगा, नहीं पता थी तो हो सकता है कि आप लोग अपना तुक्का लगा करके आए हो तो भी ठीक हो सकता है, ठीक है। तो और आईआईटी बॉम्बे ने जो इसका आंसर बताया वो टू बताया है, ठीक है। फिर ये आपका क्वेश्चन नंबर फिफ्टी फाइव है और आईआईटी बॉम्बे ने जो इसका आंसर बताया वो है वन पॉइंट नाइन जीरो से टू, ठीक है। एक्चुअली इसका जो सॉल्यूशन मैंने प्रोवाइड किया था वो इसका गलत है सॉल्यूशन, ठीक है, वो बाद में मैंने चेक किया तो वो ठीक नहीं है। एक्चुअली वहाँ पे मैंने सिर्फ थर्मोडायनामिक यील्ड फाइंड आउट किया है, thermodynamic maximum yield find out नहीं किया था, ठीक है, सॉरी फॉर दैट। तो वो थर्मोडायनामिक यील्ड मैंने फाइंड आउट किया था, जो वीडियो में सॉल्यूशन है Bioprocess की। मैक्सिमम यील्ड मैं आपको बता देता हूँ कि किस तरीके से इसकी फाइंड आउट करनी थी, उसको देख लेते हैं।
तो देखते हैं इसको कैसे फाइंड आउट करेंगे। तो आपको यील्ड का फॉर्मूला पता होगा बच्चों, यील्ड होता है यील्ड इक्वल्स टू आपका mass of acetic acid produced, mass of acetic acid produced equals to, oh sorry, divided by mass of ethanol consumed, ethanol consume. तो इथेनॉल कंज्यूम किया गया और उसके बाद एसिटिक एसिड आपका बना है, ठीक है। और ये बच्चों इक्वल्स टू होता है आपका, अगर आपको पता है कि मास इक्वल्स टू क्या होता है, number of moles into molar mass. अगर आपको फॉर्मूला याद हो जो मैं आपको बताता रहता हूँ कि number of moles, number of moles equals to mass divided by molar mass, ठीक है। तो मास आपको फाइंड आउट करना है, तो मास यहाँ पे mass of acetic acid produce will be equals to क्या हो जाएगा, नंबर ऑफ मोल्स। तो यहाँ पे नंबर ऑफ मोल्स चलो पूरा लिख देते हैं, नंबर ऑफ मोल्स किसके, एसिटिक एसिड के, और एसिटिक एसिड के नंबर ऑफ मोल्स क्या हैं बच्चों, यहाँ पे अगर आप इस आ, उसमें देखें इस स्टैंडर्ड इक्वेशन में तो ये है एफ, ठीक है। तो मैं इसको बच्चों एफ से रिप्रेजेंट कर देता हूँ यहाँ पर, तो इसके नंबर ऑफ मोल्स हैं वो हैं बच्चों एफ, और क्योंकि हम बात कर रहे हैं मैक्सिमम की तो इसको लिखेंगे एफ मैक्स। क्या लिखेंगे, एफ मैक्स। फिर लिखेंगे बच्चों यहाँ पे मोलर मास, यानी कि molecular mass of, molecular mass of acetic acid, acetic. तो इसका फॉर्मूला लिख देते हैं हम लोग, ठीक है। एसिटिक एसिड का फॉर्मूला क्या है आप देख सकते हैं, ये है C two H four O two, ये कंडेंस फॉर्मूला है बच्चों, ठीक है। देन डिवाइडेड बाई, और इसके बाद आपको मास ऑफ इथेनॉल का भी सेम फॉर्मूला रहेगा, number of moles into molecular mass of ethanol, ठीक है। बट यहाँ पर स्टैंडर्ड इक्वेशन में देखें तो स्टैंडर्ड इक्वेशन में यहाँ पे कोई भी आपका कोएफिशिएंट यूज नहीं किया जाता है सबस्ट्रेट के लिए। किसके लिए, सबस्ट्रेट के लिए। तो आ, हम क्या कर सकते हैं इसको, आप लोग यहाँ पे इसको डिवाइड कर लीजिए तो कोई भी दिक्कत नहीं है। तो इसको अगर हम टू से डिवाइड कर लें तो ये आपका क्या हो जाएगा, टू कैंसिल हो जाएगा, टू कैंसिल हो जाएगा तो ये कितना हो जाएगा, वन मोल हो जाएगा। तो अब यहाँ पर भी कोई कोएफिशिएंट नहीं रहा है, ठीक है। तो सिंपली नीचे हम क्या लिख सकते हैं, हम सिंपली नीचे लिख सकते हैं molecular mass of ethanol, molecular mass of ethanol, ठीक है। और यहाँ पर आपका जो अगर आप लिखना चाहें तो यहाँ पे number of moles of ethanol, तो यहाँ पर अभी हमारे केस में वन है, ठीक है। अब देखिए, अब ध्यान से समझिए कि ये क्या है, यहाँ पर टू था, यानी कि जब हमने टू मोल्स इथेनॉल यूज़ किया तो आपका two moles acetic acid produce हुआ। अब हमने इसको टू से डिवाइड कर दिया तो अब यानी कि इसका मतलब ये हो गया कि वन मोल वन मोल इथेनॉल को कंज्यूम करके कितना बन रहा है, वन मोल एसिटिक एसिड बन रहा है। बट ये आपका नॉर्मल है, ठीक है। बट हमें क्या फाइंड आउट करना है, मैक्सिमम यील्ड। तो एक्चुअली जो मैंने आपका सॉल्यूशन प्रोवाइड किया था उसमें मैंने नॉर्मल वाला ही कर दिया था, जहाँ पे मैंने इसको टू और टू ही कंसिडर कर लिया था। बट इन्होंने पूछा था बच्चों मैक्सिमम, मैक्सिमम के लिए क्या होता है कि आपको ये वन यूज़ नहीं करना है, ये जो आपका वन है या फिर ये जो आपका टू है इसको आप यूज़ नहीं करेंगे। आपको क्या यूज़ करना है, आपको फाइंड आउट करना पड़ेगा एफ मैक्स। क्या फाइंड आउट करना पड़ेगा, एफ मैक्स।
ठीक है, उसका एक फॉर्मूला होता है एफ मैक्स को फाइंड आउट करने के लिए कि मैक्सिमम कोफिशिएंट इसका क्या होना चाहिए आपका प्रोडक्ट का, ठीक है। तो उसके लिए जो बच्चों फॉर्मूला है एफ मैक्स का वो मैं आपको यहाँ पे लिख रहा हूँ, वो है F max equals to W degree of reduction of substrate divided by J degree of reduction of product, ठीक है। अब देखिए W की वैल्यू यहाँ पर क्या है, सबस्ट्रेट, सबस्ट्रेट यहाँ पे W है, तो यानी कि आपका इसको इथेनॉल का कंडेंस फॉर्मूला मेरे को एक बार लिखना पड़ेगा बच्चों यहाँ पे, तो इसका कंडेंस फॉर्मूला होगा C two H six O, ठीक है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे W है सबस्ट्रेट के अंदर, तो यहाँ पे क्या है टू, तो दैट मीन्स W की वैल्यू क्या हो गई, टू हो गई, ठीक है। फिर आपको डिग्री ऑफ रिडक्शन बताना है, तो ये क्या है, इथेनॉल है, और इथेनॉल का बच्चों डिग्री ऑफ रिडक्शन होता है सिक्स, तो आप यहाँ पे पुट करेंगे सिक्स। देन जे की वैल्यू, जे की वैल्यू आपकी क्या है, जे है आपका देख सकते हैं ये, ये प्रोडक्ट का जो मॉलिक्यूलर फॉर्मूला है उसमें कार्बन के कितने एटम्स हैं मॉलिक्यूल में, तो आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने इसका कंडेंस फॉर्मूला लिखा है एसिटिक एसिड का, और यहाँ पे कितने हैं, टू हैं, तो दैट मीन्स यहाँ पे जी की वैल्यू भी हो गई टू। क्लियर है। डिग्री ऑफ रिडक्शन आपको बताया हुआ है मैंने कैसे निकालना है, तो degree of reduction of acetic acid इसका होता है बच्चों फोर, तो डिग्री ऑफ रिडक्शन होता है एसिटिक एसिड का फोर, और सिंपली आप इसको कट कर दीजिए तो टू से टू कैंसिल हो जाएगा, और ये टू टू जो फोर, टू थ्री जो सिक्स, एंड थ्री बाई टू आपका आंसर आ जाएगा one point five, that means F max. तो देख सकते हैं आप लोग कि नॉर्मली नॉर्मली जो आपका एफ की वैल्यू थी, आप देख सकते हैं ये जो आपकी वैल्यू थी यहाँ पर, ये इसको ये थी वन, अगर वन मोल आपका इथेनॉल कंज्यूम हुआ था तो वन मोल एसिटिक एसिड बन रहा था, ठीक है। या फिर आप ये कह सकते हैं कि टू मोल इथेनॉल कंज्यूम हो रहा था तो टू मोल एसिटिक एसिड बन रहे थे, बात सेम ही है, हमने टू से डिवाइड किया है। द थिंग इज दैट कि पहले बन रहा था वन, वन से वन मोल से वन मोल ही प्रोड्यूस हो रहा था, बट जब हम बात करते हैं मैक्सिमम यील्ड की, तो उसके केस में अगर आपका वन मोल आपका इथेनॉल कंज्यूम होगा तो आपका कितना बनेगा, अब अब आपका बनेगा one point five mole acetic acid, कितना बनेगा। तो ये जो बच्चों टू की वैल्यू थी, अब ये टू नहीं रहा है, अब ये मैक्सिमम यील्ड की बात करेंगे तो इसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी वन पॉइंट फाइव, ठीक है। जब हम बात करें इसको कंज्यूम करके, किसको कंज्यूम करके, आ, मैं इसको पूरा हटा ही देता हूँ, अदरवाइज ये कंफ्यूज करेगा आप लोगों को। ये मैं टू कैंसिल कर देता हूँ सब जगह से, ये टू नहीं है, यहाँ पे भी टू नहीं है, ये इसको भी हटा देते हैं, इसको भी हटा देते हैं। क्लियर है जी। तो आप लोगों को आप समझ में आ गया होगा कि पहले क्या हो रहा था। पहले मैं ऊपर लिख देता हूँ, बिफोर वन मोल से वन मोल प्रोड्यूस हो रहा था, आफ्टर क्या हो रहा है, आफ्टर यानी कि आपका मैं बात कर रहा हूँ मैक्सिमम की, तो मैक्सिमम केस में वन मोल से कितना प्रोड्यूस हो रहा है, वन मोल से प्रोड्यूस हो रहा है one point five mole acetic acid. तो ये एफ मैक्स हमने इसलिए निकाला है कि मैक्सिमम कितने मोल प्रोड्यूस कराए जा सकते हैं आपके वन मोल इथेनॉल से, तो उसका फॉर्मूला ये होता है एफ मैक्स। और ये मैंने आपको स्टैंडर्ड इक्वेशन यहाँ पे इसलिए लिख दी ताकि आपको पता चल सके डब्ल्यू डिग्री ऑफ रिडक्शन और ये जे कहाँ पर है और एफ कहाँ पर है, ठीक है, क्लियर है। तो यहाँ पे हमें एफ की एफ मैक्स रखना है, अदरवाइज अगर आपका ये सिंपली कहता है कि थर्मोडायनेमिक यील्ड बताइए, तो थर्मोडायनेमिक यील्ड पूछता तो हम ये वन वैल्यू वन वाली वन मोल यहाँ पे पुट करते हैं एफ की जगह पर, ठीक है। बट अभी क्योंकि मैक्सिमम पूछ रहा है तो यहाँ पर वन यूज नहीं करेंगे, हमें पहले मैक्सिमम फाइंड आउट करना पड़ेगा जो हमने किया वन पॉइंट फाइव। अब इस एफ की जगह पे हम यहाँ पे पुट करेंगे वन पॉइंट फाइव। तो लास्ट वाले क्वेश्चन में यही मिस्टेक, तो ये है आपका one point five mole mass of C two H four. तो मोलिकुलर मास अगर आप निकालेंगे इसका तो कितना हो जाएगा, ट्वेल्व टू जा twenty four plus four plus sixteen to जा थर्टी टू, ऐड कर लीजिए कितना आ रहा है, ऐड करेंगे तो हो जाएगा चार दो दस जीरो एंड थ्री थ्री जा सिक्स, सिक्सटी आ गया बच्चों ये, ठीक है। तो सिक्सटी, तो ये आ गया आपका सिक्सटी डिवाइडेड बाई, और यहाँ पे इसके कितने मोल्स हैं इथेनॉल के, वन ही है, तो आप सिंपली वन लिख दीजिए इंटू आपका मोलिकुलर मास ऑफ इथेनॉल। कितना है molecular mass of ethanol, ethanol का फॉर्मूला क्या है, अभी कंडेंस फॉर्मूला लिखा हमने C two H six O and carbon, carbon का मोलिकुलर एटॉमिक मास है ट्वेल्व, ट्वेल्व टू ट्वेंटी फोर प्लस हाइड्रोजन का वन ही होता है तो वन सिक्स सिक्स प्लस सिक्सटीन, तो ये आ गया आपका six ten six six forty six आ गया बच्चों, तो ये आपका आ गया फोर्टी सिक्स, ठीक है। अब आज आपको इसको कैलकुलेट कर लेना है और आप इसको कैलकुलेट करेंगे तो आपका फाइनल आंसर आ जाएगा one point five into sixty divided by forty six is equals to one point nine five six, ठीक है। I hope आपको समझ में आ गया होगा। राउंड ऑफ करना है आपको टू डेसिमल प्लेसेस तक, तो टू डेसिमल प्लेसेस तक इसको राउंड ऑफ करेंगे तो ये आ जाएगा आपका, अब क्योंकि ये फाइव है और सॉरी ये सिक्स है तो ये इवन और ज़्यादा है तो ये हो जाएगा वन पॉइंट नाइन सिक्स, ठीक है। तो हमारा जो राइट पॉसिबल आंसर होना चाहिए वो है वन पॉइंट नाइन सिक्स। और जैसा कि अभी आपने पीछे देखा रेंज जो आपको प्रोवाइड की गई है वो है वन पॉइंट नाइन से टू पॉइंट ज़ीरो, ठीक है। वन पॉइंट और एक बार चेक कर लेते हैं पीछे रेंज क्या है, वन पॉइंट नाइन जीरो से वन पॉइंट नाइन जीरो से टू पॉइंट जीरो जीरो, क्योंकि उन्होंने टू डेसिमल प्लेसेस तक आपका आंसर पूछा है, ठीक है। तो वो जो आपका सॉल्यूशन वहाँ पे मैंने गलत बता दिया था क्योंकि मैंने वहाँ पे मैक्सिमम नहीं, मैंने आपका नॉर्मल नॉर्मल जो यील्ड है वो फाइंड आउट कर लिया था मैक्सिमम की जगह पर, तो ये आपका यहाँ पे मैंने करेक्ट कर दिया है, ठीक है। तो ये आपका होगा आंसर वन पॉइंट नाइन सिक्स जो कि आपका यहाँ पर आ रहा है, ठीक है। क्लियर है, यहाँ तक कोई डाउट तो नहीं है? ओके then what next. तो सबसे पहली चीज़ जो आप लोग कर सकते हैं बच्चों वो है आप चैलेंज कर सकते हैं आंसर को, ठीक है। और इसके लिए आपको फाइव हंड्रेड रुपीज़ पे करनी पड़ेगी। और जो मैंने आपको बताया था कि ये आप कर पाएंगे सेकंड से फोर्थ मार्च के बीच में आपका ये टाइम विंडो आपको अवेलेबल हो जाएगी और ये ऑप्शन जो है आप यूज़ कर पाएंगे चैलेंज करने का, ठीक है। और इसके अलावा बच्चों अगर आपको बाकी जो मेरा व्यू पॉइंट है आंसर्स के ऊपर वो मैंने आपको यहाँ पे डिस्कस कर दिया है कि कौन कौन से आंसर है जिसको आप चैलेंज कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आपको भी जो आ, कोई क्वेश्चंस है जो आपको लगता है कि इसका आंसर पॉसिबली ये हो सकता है, आप इस video के कमेंट सेक्शन में जाकर के इसका कमेंट कीजिए। बाकी बच्चे भी आकर के उस पर अपना व्यू पॉइंट्स देंगे तो उससे आपके लिए ईजी हो जाएगा कि ये फाइंड आउट करना कि आपको इसे चैलेंज करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, ठीक है। तो आप अपने व्यूज़ जो है वो इसका इस video के कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, ठीक है।
जो आपको लग रहा है कि आप किस क्वेश्चन को चैलेंज करना चाहते हैं तो आप बताएंगे, तो बाकी बच्चे भी आकर के सजेशन देंगे। बाकी अगर कुछ ज़्यादा मुझे लगेगा कि हाँ इसमें आ, कोई क्वेश्चन इसको देखना चाहिए तो उसके लिए हम video भी आपको प्रोवाइड कर देंगे उसके ऊपर, ठीक है। और बच्चों प्रूफ का थोड़ा ध्यान रखना चैलेंज करते हुए, ठीक है, अच्छे से डिस्क्रिप्शन वगैरह पूरा अच्छे से डिस्क्राइब करके चैलेंज करना, ठीक है। The next thing is cut off. ये बड़ा बच्चों आप लोगों के माइंड में रहता है Cutoff क्या है, Cutoff क्या है, ठीक है। इतना टेंशन क्यों लेते हो, मुझे तो ये समझ में नहीं आता। मतलब आजकल के बच्चों Cutoff के पीछे पागल हो गए हैं, पता नहीं क्यों, ठीक है। देखिए जो आना है वो तो आना ही है। अब मैं आपको कोई Cutoff बता दूंगा, ठीक है, और मान लीजिए आधे बच्चे तो खुश हो जाएंगे, जो आधे बच्चे खुश नहीं होंगे वो लास्ट डे जब तक रिजल्ट नहीं आ जाएगा तब तक टेंशन लेते रहेंगे। और अगर ऐसा हुआ कि Cutoff नीचे चला गया तो वो फिर कहेंगे देखना इतने इन्होंने तो हमारा पागल बना दिया और <laughs> मतलब इतने दिनों तक हम टेंशन में रहे। तो टेंशन में मत रहो, ठीक है। तो मैं इसलिए जो है Cutoff नहीं शेयर करता हूँ, मैं चाहता हूँ आप लोग टेंशन फ्री रहो, ठीक है। बाकी वैसे जो है पेपर जो है मुझे जो लगा वो मॉडरेट ही लगा, ठीक है। बाकी आप लोगों का अपना अपना व्यू पॉइंट हो सकता है, ठीक है, तो वो मॉडरेट मुझे लगा। बाकी सबसे अच्छा मेथड जो मैं आप लोगों को सजेस्ट करना चाहूँगा Cutoff फाइंड आउट करने के लिए, वो आप कैसे कर सकते हैं कि आप अपना जो स्कोर है वो कमेंट सेक्शन में बताइए कि आपने आपने जो अभी स्कोर फाइंड आउट किया है प्रेजेंट आंसर की पर, प्रेजेंट आंसर की से, तो वो आपका स्कोर कितना रहा है। अगर आप अपना स्कोर यहाँ पे इस video के डिस्क्रिप्शन में अगर आप बताएंगे तो इससे क्या है बाकी बच्चे भी आकर के वहाँ पे अपना स्कोर बताएंगे, ठीक है। और उससे होगा क्या है कि आपको पता चल जाएगा कि ऑन एन एवरेज स्कोर बच्चों का ज़्यादा है या कम है। अगर एवरेज स्कोर जो बच्चों का आ रहा है वो ज़्यादा है, that means cut off high जाने वाली है, और अगर एवरेज स्कोर बच्चों का कम आ रहा है स्कोर, तो उस केस में आपका Cutoff लो जाने वाली है। तो ये एक मेथड है, ठीक है। तो इससे आप पता कर सकते हैं कि Cutoff ज़्यादा रहेगी या कम रहेगी, ठीक है। बाकी तो जब फाइनल आएगा तो उससे ही पता चलेगा, ठीक है। तो ये मेरे व्यू पॉइंट्स थे इन सब चीज़ों पे। और इसके अलावा फिर जो नेक्स्ट है कि आपके मन में ये क्वेश्चन रहेगा, जब आप क्योंकि आंसर किया गया तो आपको अपना स्कोर पता चल ही जाएगा। तो अब नेक्स्ट क्वेश्चन आपका पास जो आपके माइंड में होगा वो होगा कि अब आप किस आईआईटी में अप्लाई कर सकते हैं आपके प्रेजेंट स्कोर के साथ, ठीक है। तो इसके ऊपर भी अब हमारे चैनल पे जल्दी आपको video मिल जाएंगी जिसमें हम पूरा डिटेल में आपको बताएंगे कि वो कौन कौन सी आईआईटीज़ हैं जिसमें आप अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। और जो ये हम बताएंगे कि आपका कि आपका स्कोर किस स्कोर और किस रैंक के जो बच्चे हैं वो किस आईआईटी में अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। कुछ आईआईटी जो है उनकी खुद की रैंकिंग काफ़ी ज़्यादा है और वो ज़्यादातर जो है टॉप रैंकर्स स्टूडेंट्स को ही प्रेफर करती हैं, ठीक है। यानी कि जिनका स्कोर और रैंक ज़्यादा हाई होता है तो वही बच्चे उन टॉप आईआईटीज़ में एडमिशन ले पाते हैं, ठीक है। बट हम पूरा आपको बताएंगे कि आपके स्कोर और रैंक के हिसाब से आपके लिए कौन सा आईआईटी सूटेबल रहेगा। इसके अलावा बच्चों इन आईआईटीज़ के थोड़े प्रोसीजर अलग अलग होते हैं, उनको भी हम डिस्कस करेंगे कि क्या क्या पॉसिबल जो प्रोसीजर हैं वो आपको फॉलो करना पड़ सकता है उस आईआईटी में एडमिशन लेने के लिए, वो सारी चीज़ें हम डिस्कस करेंगे, ठीक है। इवन ये भी कि आईआईटीज़ की रैंकिंग क्या है उसके वो भी हम डिस्कस करेंगे। तो ये सारी चीज़ें आप लोगों के लिए काफ़ी हम ईजी कर देंगे अप्लाई करने के लिए। दूसरा, अगर आप प्लेसमेंट, आपको बहुत से बच्चे जो है आईआईटी में जाना चाहते हैं ताकि उनका प्लेसमेंट हो जाए अच्छी जगह पर, तो उसके लिए भी हम बता देंगे कि जो कौन कौन सी आईआईटीज़ हैं जहाँ पर आप प्लेसमेंट लेंगे तो आपको आ, मतलब जो कि प्लेसमेंट के लिए अच्छे हैं। बायोटेक की बात कर रहा हूँ, ठीक है, क्योंकि हम बायोटेक GATE बीटी की बात कर रहे हैं तो बायोटेक सेक्शन के लिए मैं बता रहा हूँ, ठीक है। तो कुछ ऐसे बच्चे जिनको प्लेसमेंट के लिए है तो उनके लिए भी, ठीक है। और कुछ बच्चे ऐसे भी होते हैं जो गवर्नमेंट जॉब की, वो सिर्फ आईआईटी में एडमिशन इसलिए लेना चाहते हैं जो कि वहाँ पे जाएंगे एडमिशन ले लेंगे और गवर्नमेंट जॉब की प्रिपरेशन करते रहेंगे, ठीक है। तो उन बच्चों के लिए भी हम सजेशन प्रोवाइड कर देंगे कि को, वो कौन सी आईआईटी है जहाँ पर <laughs> जा कर के आप गवर्नमेंट जॉब की तैयारी भी कर पाएंगे, ठीक है। मतलब तो आपको थोड़ा टाइम मिले कि आप अपना प्रिपरेशन पे फोकस कर सकें, तो ये वो भी हम डिस्कस कर लेंगे, उसकी भी चिंता मत करिए, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आपको हमारे इस चैनल पे मिलनी स्टार्ट हो जाएंगी कुछ टाइम के बाद ही, ठीक है। उसके बाद जो बच्चों लास्ट चीज़ है वो है कि, कि और इसके अलावा जो है आप किस एग्ज़ाम की प्रिपरेशन आगे कर सकते हैं। आपको लग रहा है कि आपका ये एग्ज़ाम इतना अच्छा नहीं गया है तो उनके लिए मैं बता रहा हूँ कि आगे और भी मतलब पॉसिबल एग्ज़ाम है जो आप दे सकते हैं, ठीक है। और वो जो एग्ज़ाम्स हैं जैसे कि CSIR है, DBT है और GATE तो आपको पता ही है, ICMR एंड और टीफर वगैरह, बहुत सारे एग्ज़ाम हैं बच्चों जो कि जिनको आप दे सकते हैं और उसके बाद आप अच्छे कॉलेज में एडमिशन ले सकते हैं, ठीक है। इवन डायरेक्ट पीएचडी के लिए अप्लाई कर सकते हैं, जैसे CSIR DBT जो है ये आप डायरेक्ट पीएचडी के लिए अप्लाई कर सकते हैं, JRF के लिए अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है, और टीफर भी पीएचडी के लिए। तो GATE ही आपका जो है वो तो एम, एम टेक के लिए आपको सिर्फ GATE ही देना पड़ेगा, ठीक है, उसके लिए हम कुछ नहीं कर सकते। बट आप डायरेक्ट पीएचडी ज्वाइन करना चाहते हैं तो आप डायरेक्ट ये एग्जाम दे करके पीएचडी ज्वाइन कर सकते हैं। इसके अलावा भी बहुत सारे एग्जाम हैं, वो सब जो है उनके ऊपर भी एक video हम अपलोड कर देंगे। थोड़ा सा टाइम लग रहा है video बनाने में, बट जल्दी हम जो है उन वीडियोस को भी अपलोड कर देंगे जिसमें आपको सारे एग्जाम्स का मिल जाएगा एक व्यू कि कौन कौन से एग्जाम है जो आप दे सकते हैं, ठीक है। बाकी GATE अब 2022 भी हम स्टार्ट करने वाले हैं जल्दी अपना हमारे चैनल के ऊपर, ठीक है। आई होप आपको इसका <laughs> आपको इसको ज्वाइन ना करना पड़े, आपका इसी बार में क्लियर हो जाए और आप इसी सेशन में जो है आईआईटी ज्वाइन कर लें, ठीक है। बट इन केस मैं बता रहा हूँ, <laughs> ठीक है, तो दिल पे मत लेना इस चीज़ को, ठीक है। तो ये GATE twenty two, twenty twenty two पर भी हम स्टार्ट कर देंगे और ये सब चीज़ें, ये जो आपके मन, और अगर कोई आपका क्वेश्चन है, जो भी आपका डाउट है, वो आप हमें इस video के कमेंट में, कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइए और हम नेक्स्ट video में आपके उन आंसर्स का, मतलब उन क्वेश्चंस का, डाउट्स का जो है आंसर करने की कोशिश करेंगे, ठीक है। तो इस video में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट video में। Thank you for watching.